दूद ये रखता है आपकी सेहत का दियान क्योंकि इसमें है वो सारे तत्व जिन से आपका शरीर, मस्तिश्क और मिजाज रही, स्वस्त, तंदुरुस्त और ताजा क्या ये अश्चर्य की बात है कि दूद को श्वेत अम्रित भी कहा जाता है? इसी श्वेत अम्रित के उपादन और विक्री में अपनी एक अलग पहचान बनाई है पारस दूद पारस दूद विक्रेताओं की दुनिया में ये कैसा नाम है जो आज गुणवत्ता और भरोसे का प्रतीत बन गया है पारस दूद का सफर श्री वेद राम जी ने सन 1960 में एक लगू दूद टेरी इकाई के रूप में शुरू किया था जब मात्र साथ लिटर दूद का उत्पादन होता था आज रोजाना बीस लाख लिटर दूद का उत्पादन होता है आज एक छोटी सी देरी ने छे प्लांट्स का विशाल रूप ले लिया है ये सभी प्लांट्स आयसो प्रमाणित हैं ये सफर मुमकिन हुआ सिर्फ एक मंत्र के कारण गुणवत्ता के प्रती एक अटल प्रती बध्धता चलिए, आज आपको दिखाते हैं कि पारस दूद को सभी माईनों में स्वच, निर्मल और स्वादिष्ट कैसे बनाता है साहिब अभाद के नज़दी के एक गांब में जर्ची गायों का ये जमाव एक आम दृष्ष्य है इन पशूओं की देख रेख पारस के पशू विशशग्यों द्वारा की जाती है जिससे इनकी सेहत और दूद उतपादन की शक्ती अधिक्तम रहती है एक आम कैटल शेड यानि पशूओं को पालने की जगह से हट कर इन जगहों पर साफ सफाई आँखों के सामने देखने को मिलती है सफाई सिर्फ जगह की ही नहीं बलकि इन गायों को दोहने वाले किसानों और यहां इस्तिमाल होने वाले बरतनों में भी देखी जा सकती है आप तक साफ स्वच दूद पहुचाने का यह मानो एक पहला पड़ाव है यहां इस बात को दुहराना होगा कि पारस सिर्फ उनहीं किसानों से दूद लेता है जो उनके स्ट्रिक्ट हाईजीन स्टैंडर्ड्स यानि स्वच्छता के कड़े नियमों का पालन करते हूँ हर सुभा आसपास के कई गावों से किसान पारस के खरीब 2000 से भी ज्यादा विलेज लेवल यानि गाम स्टर के कलेक्शन और चिलिंग सेंटर्स में दूद पहुचाते हैं पारस सभी वर्ग के किसानों को प्रोचसाहित करता है हो चाहे मात्र 10 लिटर लाने वाला साइकल पर चला आता छोटा किसान हो या फिर 100 से 500 लिटर दूद लाने वाला बड़ा किसान हो पारस की गुणवत्ता जांच की प्रक्रियाईं यानि क्वालिटी चेक्स यहीं से शुरू हो जाती है सबसे पहले दूद में वसा यानि फैट और सॉलिड नॉट फैट या SNF की मात्रा का पता लगाया जाता है और क्योंके इस पूरी प्रक्रिया में 5-7 मिनट से ज्यादा समय नहीं लगता किसानों के सामने ही ये जांच की जाती है ताकि उन्हें अपने दूद की क्वालिटी का वहीं पता चल जाए दूद में पानी की मिलावट को प्रोचसाहन न मिले इस बात को सुनिश्चित करने के लिए उन किसानों को ज्यादा दाम दिया जाता है जिनके दूद में फैट और SNF की मात्रा अधिक हो चिलिंग सेंटर्स में एकत्रित हुए दूद को 5 डिग्री सेल्सियस पर रखा जाता है यहां से दूद को प्लांट्स में भेजा जाता है प्लांट्स तक पहुँचने के दौरान दूद को स्टेनलेस स्टील टैंकर्स में उसी 5 डिग्री सेल्सियस पर रखा जाता है ताके दूद का ताप मानना बढ़े यह बात यहां गोर तलब है कि अन्य प्लांट्स की तरहा पारस में आयन पाइप्स या एलुमिनियम स्टॉरिज टैंक्स का इस्तेमाल नहीं होता और स्टेनलेस स्टील कंटेनर्स और टैंकर्स का ही इस्तेमाल होता है क्योंकि इन कंतेनर्स में दूद को देर तक ठंडा रखा जा सकता है और दूद की गुणवत्ता भी बरकरार रहती है प्लांट्स में पहुँचने के बाद इस दूद की गुणवत्ता की पुनेह जांच की जाती है जाँच के दौरान इस बात पर ध्यान दिया जाता है कि पौश्टिक तत्वों के साथ दूद में कुछ ऐसी मिलावट तो नहीं है जो हानी कारक हो स्वच्छता गस्तर हमेशा कायम रहे यही पारस दूद की सफलता का राज है इसी के चलते प्लांट में पहुचने के बाद दूद को कई प्रक्रियाओं से ले जाया जाता है ये सब ही प्रक्रियाई बंद मशीनों में होती हैं दूद कहीं नजर ही नहीं आता और किसी भी समय से हाथ से नहीं चुआ जाता नतीजा, प्रोसेस होकर जो दूद निकलता है, वो स्वच, शुद और पौश्टिक होता है इन सभी प्रक्रियाओं से निकल कर दूद दो उत्पादों में तयार किया जाता है एक टेट्रा पैक और दूसरा पॉली पैक में टेट्रा पैक में बंद करने से पहले दूद को 140 डिग्री सेल्सियस तक 2 से 4 सेकंड के लिए गर्म किया जाता है और उसके तुरंत बाद 20 डिग्री सेल्सियस पर ठंडा किया जाता है टेट्रापैक में दूद बंद होने के बाद भी गुणमत्ता की जाच जारी रहती है Random Checks यानि कनवेर बेल्ट से किसी भी पैकेट को निकाल कर उसका परीक्षन किया जाता है इस परीक्षन से ये सुनिश्चित किया जाता है कि दूद गुणमत्ता के हर माप दंड में खरा है बारीकी से जाच करने के बाद इन पैकेट्स को बाजार में भेजा जाता है यहां ये बताना जरूरी है कि टेट्रा पैक में बंद दूद चार महीने तक खराब नहीं होता दूसरी पैकेजिंग है पॉली पैक पॉली बैक्स में दूद बंद करने की प्रक्रिया अत्यादुनिक उपकरणों द्वारा की जाती है यहां पर भी दूद को बिना हाथ से चुए पॉली बैक्स में बंद किया जाता है दूद का पस्चराइजेशन और स्टैंडर्डाइजेशन किया जाता है जिससे दूध को 72 डिग्री सेल्सियस पर गर्म करने के बाद इसे तुरंथ 5 डिग्री सेल्सियस पर ठंडा किया जाता है पारस, उत्तर भारत में एक मात्र ऐसा दूध है जिसकी प्रोसेसिंग में बैक्टो फ्यूजिंग नामा के प्रक्रिया इस्तिमाल की जाती है इस प्रक्रिया से दूद में किसी भी हानी कारक की डाणों के होने की आशंका पूरी तरह से खत्म हो जाती है दूद को 5 डिग्री सेल्सियस पर ठंडा करके इसी तापमान पर बाजार में भेज दिया जाता है ताके दूद की ताजगी बरकरार रहे पॉली बैग्स में दूद, फुल क्रीम, टोन्ड और डबल टोन्ड के रूप में उपलब्ध है इसके अलाबा पारस दूद, पारस मिल्क पॉइंट पर भी उपलब्ध है इसे हम PMP कहते हैं ये automatic vending machine है और इसके द्वारा हमें पारस का homogenized, toned दूद मिलता है रात के अंधेरे में ही पारस दूद, बाजार में वितरण के लिए भेज दिया जाता है ताके पारस के उपभुखताओं यानि आपको सुभा सुभा, ताजा, शुद्ध और स्वादिष्ठ दूद मिले पारस गुणमत्ता का प्रतीक है इसी गुणमत्ता के चलते पारस को ISO 9001 से प्रमानित भी किया गया है दूद के अलावा इनके उत्पादनों में और दूद के उत्पाद जैसे देसी घी, दही, पनीर और लस्सी शामिल है इसके अलावा पारस, मिनरल वाटर और सोडा भी बनाते है पारस का दानेदार देशी घी 500 ग्राम, 1 किलो और 5 किलो के टेटरा, तिन और पॉनी जार की पैकिंग में उपलब्ध है आपको पारस का दही 100, 200 और 400 ग्राम की एर टाइट पैकिंग में मिलता है पनीर 200 ग्राम के पैक में उपलब्ध है जैसा कि आप सभी जानते हैं पारस, दिल्ली और आसपास के क्षित्रों में दूसरा सबसे बड़ा दूद विक्रेता है जो खरीब 20 लाक लिटर दूद का वितरन करता है यहां रोजाना करीब 20 लाक लिटर दूद और उससे बने उतपादों का उतपादन होता है जिसमें 6 लाक लिटर दूद एडिबल ग्रेट का सीन में कनवर्ट किया जाता है और 6 लाक लिटर दूद SMP, डेरी मिक्स आदी में बरसों से शुद्धता पर कायम रह गी आज इस देश के लाखों करोणों लोगों के लिए ये नाम शुद्धता की पहचान और गुर्मत्ता का परियाह बन गया है ऩटद्धता की वाखो ऑट दूliamo राघब के लाखों का शुद्धता कैसी दुद्धत्तों भुक के लाखों का स्वागश सूह मैं मठाब को बれて। isn't का स्वाब बंवार्एभ गब लिए मैं